आपके स्वाक्षिस से संवंधित अधिक जानकरी पानी के लिए आयरुवेद केर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हर नए वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें अरविंदासो एक आयरुवेदिक आउशदी है आयरुवेद के महान ग्रंत भैशजर अतनावली के बाल रोगा अधिकार अध्याय में इस आउशदी का उल्लेख है इस श्लोक में अरविंदासो बनानी की विधी और उसके उप्योंगों के बारे में बताया गया है आये जानते हैं अरविंदासो के घटक द्रव्य या इंग्रेडियंट्स क्या होते हैं वैसे तो अरविंदासो में कई महत्वप्रण आउशदियों का संगम है अरविंदासो के नाम में ही अरविंद है अरविंद याने कमल का फूल इसमें मुखे तह सफेद कमल, खस, उशदियों का एकत्रिकरन किया गया है तो आए जानते हैं इस अरविंदासो के क्या फायदे होते हैं याद रखिए ये दवाई डॉक्टर के सलाह के बगेर बच्चों में नहीं लेनी चाहिए अरविंदासो बच्चों के सभी रोगों में हित कर है यह मुख्य रूप से वात दोश का शमन करता है और पित और कफ दोश को संतुलित करने का काम करता है यह दवा बच्चों के भूक में सुधार करती है और उनको अगनीमान्दे से बचाती है अर्विन्दासों के उप्योग से बच्चों के पाचन शक्ती में वृध्धी होती है रोग परतिकारक शक्ति वर्दक होने से अर्विन्दासों जिवानों के विरुध शरीर की शक्ती बढ़ाता है यह दवा कमजोर बच्चों के शारिरिक और मानसिक विकास के लिए अत्यनतम महत्वपूर्ण है अर्विंदासो पेट साफ करके वयस को दूर करती है और बच्चों का वजन बढ़ाने में कारगर है अर्विंदासो के उपयोग से हड्डियों की कमजोरी दूर होकर वह मजबूत बन जाती है अर्विंदासो का उपयोग बच्चों के साथ साथ वयस कवेक्ति के लिए भी हतेलियों की और पेरों की जलन के उपचार के लिए भी उपयोगी मानी जाती है आये जानते हैं अर्विंदासो के मात्रा क्या होती है अर्विंदासो एक से तीन साल तक के बच्चों को 10 से 20 बुल याने 2 से 3 ml और 3 साल से बड़ों को 3 ml से 10 ml तक 2 बार भोजन के बाद पानी की समान मात्रा के साथ देते हैं याद रखिए ये दवाई डॉक्टर के सलाह के बगेर बिल्कुल ही न ले बच्चों में रोग होने के कई कारण हो सकते हैं जो काफी खतरनाग भी होच सकते हैं इसलिए डॉक्टर के सलाह के बगेर ये दवा बिल्कुल न ले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, अगर आपके कुछ प्रश्ण हो तो कमेंट कीजिए और ज्यादा शेदा लोगों तक ये वीडियो शेर करना ना बोले। धन्यवाद।